नमस्कार आज का हमारा विशह है घर बैठे सरलता पूर्वक कैसे द्यान किया जाए। आज के समय मनुष्य, शारिरिक, मानसिक, आर्थिक और सामाजिक ऐसे कई तनावों से परिशान है। इन तनावों से मुप्ति का रामबाण इलाज है द्यान। द्यान की पद्धति के द्वारा हम इन तनावों से मुप्ति पा सकते हैं। तो हम द्यान की छोटी-छोटी सरल विध्य सीखेंगे और आप इसको घर बैठे कर सकते हैं। तो आईए हम द्यान की विध्य को सीखते हैं। आप सुख पुर्वक अवस्था में बैठ जाएं। और हातों को इस प्रकार से मुद्रा बनाकर गुट्नों पर रख लीजिए। और आखे बन कर लीजिए। पिलकुल कुमलता से आखे बन करें। अब आपको श्वास लेना और छोड़ना धीरे धीरे। लगातार करते रहें। श्वास लेना खाली करना। एक रिदम में श्वास भरें खाली करें। लगातार चलने दे। एक बार विश्राम कीजिए। आज्या चक्र पर। दोनों आइब्रोज की बीच का जो भागे जहां तिलल बिंदी लगाई जाती है। वहां ध्यान लगाए। अब भ्यास को फिर से दोहर आए। लगातार चलने देजिए। लगातार चलने देजिए। चलने देजिए। विश्राम कीजिए। ध्यान वापस अपने ब्रकुटी के मध्य आग्या चक्र पर लगाई। दोनों आइब्रोज के मध्य में आग्या चक्र है। यहां अपने ध्यान को स्थिर करें। एक बार और अभ्यास को दोहराए। आखे बन रहेंगी कॉमलता से। निरंतर श्वास पर श्वास चलती रहे। एक रिदम में। चलने देजिए। चलने देजिए। निरंतर बारी रखिए। विश्राम किजिए। फिर से ध्यान अपने अग्या चक्र पर बनाए रखें। और लगातार ओमकार का नाद करना है। ओम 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 विश्राम किजिए। अब ध्यान को पेट पर लेकर आईए। पेट कैसे श्वास भरते हुए पेट अपने आप फूट रहा है। उसे देखना है। द्रस्टा भाव से पेट के अंदर और बाहर की प्रक्रिया को देखना है। देखते रहिए साक्षी भाव से पेट बाहर की ओर हो रहा है। अंदर की ओर आ रहा है। देखते रहना है। जैसे आपने श्वास भरी पेट बाहर की ओर हुआ। श्वास खाली करी पेट अंदर की और जा रहा है। केवल द्रस्टा भाव से देखी। अपने पेट पर केदरित रखें। देखते रहे। साक्षी भाव से अपने पेट पर देखते रहे। पेट कैसे अंदर बाहर हो रहा है कोई प्रयत्म नहीं करना है केवल द्रस्टा भाव से देखते रहना है सजगता से देखते रहना है देखते रहें पूर्ण सजगता से देखते रहें मन को बराबर पेट पर बनाए रखें अपने ध्यान को बराबर पेट पर लगाए रखें अपने ध्यान को पेट पर अंदर और बाहर होती हुई प्रक्रिया को देखते रहें पूरा ध्यान पेट पर आखें बन नहीं रहें दोनों हातों को नमस्कार की मुद्रा में रधह के पास लेकर आएं और राथना करेंगे सर्वे भवन्तु सुखिनह सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणी पश्यन्तु मा कश्चे दुख भाग भवेत ओम शांधि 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 창 शांधि Samendo Om Shanti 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 Om Shanti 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 अब दोनों हातों को अच्छे से रगड़ें अच्छे से घर्शन करें लगातार आखे बंद रहें अच्छे से रखड़ते रहें और दोनों हातों के कप्स बनाकर अगर चश्मा पहना तो हटा दीजिए और आखों को कवर कर लिजिए और कोहनियों को गुटनों पर आगे जुगा कर कुछ देर इस सवस्था में रुकिए मन आपका और शांत हो जाएगा और मन कोई सुझाओ भी दे सकते हैं मन शांत हो गया है मेरा मन शांत हो गया है अब हलके हलके हाथों को चेहरे पर हलके हलके रगड़े, आखों को हलके हलके कोमलता से और हाथों को धीरे-धीरे नेचे लाकर विश्राम करें आखें आप खोल सकते हैं धन्यवादें आपसे आखरह है कि इस वीडियो को देखकर आप घर पर इसे नियमित अपने द्यानिक जीवन में लागू करें और नियमित ध्यान करें तो कुछ दिनों बाद आप ये पाएंगे कि आपका मन, शांत और आनन्दित हो गया हैं और आप अंतर से प्रसन्नता का भाव अनुभाव कर रहे हैं और जीवन के सारे तनाव कस्ट से आप मुक्त हो गये हैं ऐसा आप अनुभाव करेंगे